सो हेलो welcome दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यू वीडियो में। और आज की वीडियो में है एक स्पोर्ट्स कार। ये सिर्फ नाम की स्पोर्ट्स कार नहीं है, काम की भी स्पोर्ट्स कार है। तो जो लोग एक टाइट बजट में स्पोर्ट्स कार के शौकीन हैं, जो कि अपने बजट में एक पावर के साथ साथ स्पोर्ट्स कार दिखने वाली का भी फील लेना चाहते हैं, रोड प्रेजेंस भी चाहते हैं कि अच्छी हो, नॉर्मल कार्स में अगर आप कहीं पे जाएं तो आपकी कार की जो वैल्यू है वो नॉर्मल कार से ज़्यादा लगाई जाए, तो उसके लिए आप टाटा की अल्ट्रॉस का रेसर एडिशन ले सकते हैं, जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक्सटीरियर से नहीं, इंटीरियर से नहीं, इंजन में भी आपको बहुत बड़ा चेंज मिलता है। तो आज सारी सारी बात करेंगे Tata Altroz के रेसर R3 top variant के बारे में, क्या प्राइसिंग है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या इंजन पावर फिगर है, सारी बात करेंगे इस वीडियो में। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन प्रेस कर लें और वीडियो को एक लाइक जरूर करें। So let's start the video. Variant की अगर बात करें तो तीन वेरिएंट्स में अवेलेबल है, R one, R two, R three. सिर्फ और सिर्फ सिक्स स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन में आएगी। प्राइसिंग की बात करें साढ़े नौ लाख से स्टार्ट हो जाती है और ग्यारह लाख रुपए एक्स शोरूम प्राइस आता है। कलर कॉम्बिनेशन आपको तीन मिलेंगे, atomic orange, avenue white, pure grey. की आपकी कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगी, नॉर्मल जैसी टाटा की की आती है वैसी ही मिलती है। लॉक अनलॉक, टेलगेट रिलीज के बटन्स वगैरह मिलते हैं। कलर कॉम्बिनेशन तीनों ही आपके डुअल टोन मिलेंगे। ये जो आप एटॉमिक ऑरेंज कलर देख रहे हैं, इसमें आपको ब्लैक एंड वाइट का कॉम्बिनेशन मिलेगा। नॉर्मल में भी आपको ब्लैक एंड वाइट का मिलता है। यहाँ पे ब्लैक पियानो फिनिश है। फ्रंट में है टाटा का लोगो, 360 व्यू कैमरा का front camera, black piano finish में ग्रिल मिलती है। डुअल टोन कंप्लीट बोनट से लेके आपका टेलगेट तक जाएगा। यहाँ पे है ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स, प्रोजेक्टर यूनिट मिलता है, हेलोजन बेस्ड आपका हाई बीम मिलेगा, इंडिकेटर्स हैं, नीचे है फॉग लैम्प्स, DRLs, और यहाँ पे आपके बम्पर ग्रिल है। ओवरऑल कुछ इस तरीके का फ्रंट लुक है। वाइपर्स की अगर बात करें तो वो ऑटोमेटिक वाइपर्स आपको इसमें मिलेंगे, जिनके सेंसर्स ऊपर हैं। और ऊपर की जो रूफ है वो कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलती है। डुअल टोन ऊपर भी रूफ मिलेगी, ब्लैक एंड वाइट के साथ स्ट्राइप्स आती है, कंप्लीट ब्लैक फिनिश है। यहाँ पे रेसर की बैजिंग है। ORMs की बात करें, electronically adjustable and foldable ORMs मिलेंगे with 360 side camera, indicators है फेंडर्स पे। अलॉय व्हील्स की अगर बात करें तो यहाँ पे 185 बाई 60 are 16 inches के अलॉय व्हील्स मिलते हैं। साइड से ओवरऑल कुछ तरीके का लुक है। साइड से देखने में कुछ खास फ़र्क पड़ेगा नहीं जब तक आप फ्रंट से और या फिर रेयर से थोड़ा सा ना देखें तो। साइड से ओवरऑल कुछ तरीके का लुक एंड डिज़ाइन है। सेफ्टी फीचर्स की अगर बात करें तो इसमें आपको six airbags, ABS, centre locking, EBD, engine immobiliser, electronic stability control, rear camera with guidelines, driver and passenger side seat belts, force limiters के साथ वगैरह आपको मिलती है। और 360 व्यू का सराउंड व्यू कैमरा मिलेगा। 165 mm की ग्राउंड क्लियरेंस ओवरऑल मिलेगी Tata Altroz Racer में। साइड से देखने में कुछ इस तरीके की लगती है। सबसे बड़ा चेंज इसको सिर्फ और सिर्फ आप एक्सटीरियर से और इसके इंजन से मान सकते हो। साइड में आप देखेंगे तो थोड़े बहुत एलिमेंट्स आपको मिल जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे ब्लैक पियानो स्किड प्लेट मिल जाएगी साइड में, जो थोड़ा सा स्पोर्टी फील आपको देगी। यहाँ से डोर आप खोल सकते हैं, ब्लैक पियानो फिनिश रूफ है, ऊपर रेसिंग की स्ट्राइप्स हैं।
थर्टी सेवन लीटर्स का फ्यूल टैंक आएगा, अनलॉक होने पर आप अंदर से खोल सकते हो। और रेयर प्रोफाइल की अगर बात करें, कुछ ऐसा रेयर प्रोफाइल आपको मिलेगा। पीछे से देखने में आपको नॉर्मल अल्ट्रॉज लगेगी अनटिल अनलेस आप इसका साउंड नहीं सुन लेते। पीछे की टेल लैम्प्स की बात करें, हेलोजन बेस्ड टेल लैम्प्स आती हैं, रिवर्स लाइट, ब्रेक लाइट और पार्किंग लाइट मिलती है। Wiper, defogger, high mount stop lamp, washer, ऊपर शार्क फिन एंटीना, स्पॉइलर, सारी चीज़ें मिलेगी। यहाँ पे आई टर्बो प्लस की बैजिंग, नीचे का कुछ बम्पर है, रिवर्स पार्किंग सेंसर्स हैं, रिफ्लेक्टर्स हैं, टाटा का लोगो, अल्ट्रॉस की बैजिंग। और अभी टेलगेट अनलॉक करते हैं, आप यहाँ से कर सकते हैं, यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट बटन मिल जाएगा। कुछ इतनी हाइट पे आपका टेलगेट जाएगा। रेयर पार्शियल ट्रे अवेलेबल है। यहाँ पे आपको लगेज लैम्प भी मिलेगा। यहाँ पे कैरी हुक है, हंड्रेड परसेंट सीट फोल्ड कर सकते हैं। और बूट स्पेस की बात करें, थ्री फोर्टी फाइव लीटर्स का बूट स्पेस मिलेगा। स्पेयर व्हील आपका फोर्टीन इंचेस में आता है और यहाँ से आप ग्रैब करके क्लोज कर सकते हैं tail gate. Overall rear look. अभी सेकंड डोर खोल के देखते हैं, सेकंड रो का थोड़ा सा टाइट स्पेस है। इंटीरियर आपको कंप्लीट ब्लैक फिनिश मिलेगा ताकि जो अंदर बैठने के बाद फील है वो भी आपका बना रहे। यहाँ पे speakers, bottle holder, power window controls, door armrest, door unlock lever, black piano finish मिलेगा। ट्विटर्स भी अवेलेबल है और लेदर अपहोल्स्ट्री के साथ आपके इंटीरियर सीट्स आती हैं। कुछ इस तरीके के डिज़ाइंस के साथ एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलेंगे और कंप्लीट आपको जो रूफ है वो भी ब्लैक मिलती है। अभी बैठते हैं अंदर। अंदर बैठने के बाद कुछ इतना आपको नी रूम मिलता है, मैगजीन होल्डर्स हैं, एडजस्टेबल सीट बेल्ट्स मिलेंगे, driver and passenger side. Knee room आपको अच्छा मिल जाता है। पीछे है एसी वेंट्स, एक पावर आउटलेट, आर्मरेस्ट मिलता है without cup holders, adjustable grab handle with coat hook, दोनों साइड आपको मिलेंगे। और सेकंड रो से डैशबोर्ड की बात करेंगे तो कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड देखने के लिए मिलेगा, कंप्लीट ब्लैक फिनिश के साथ आता है। अभी चलते हैं कार के बाहर और ड्राइवर साइड डोर की तरफ देखते हैं, वहाँ आपको कैसे फीचर्स वगैरह मिलते हैं। यहाँ पे रिक्वेस्ट बटन मिल जाता है आपको, कीलेस एंट्री का फंक्शन मिलेगा। और डोर की बात करें तो कुछ इस तरीके का सिंगल टोन ब्लैक फिनिश में डोर मिलता है। Speakers, bottle holder, door armrest, power window controls, आप फोल्ड अनफोल्ड कर सकते हैं, मिरर्स, ऑटो ऑफ फंक्शन मिलता है, ब्लैक पियानो फिनिश, ट्विटर्स। और सीट्स की बात करें तो हाइट एंड रिक्लाइन दोनों एडजस्टमेंट मिल जाते हैं, वेंटिलेटेड फंक्शन मिलेगा आपको सीट्स में, ड्राइवर एंड पैसेंजर साइड।
लेदर अपहोल्स्ट्री है, डुअल टोन फिनिश है, रेसर की ब्रांडिंग मिल जाती है आपको हेडरेस्ट पे, एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलेंगे दोनों। और कुछ ऐसा दिखता है ड्राइवर साइड से आपका डैशबोर्ड, हल्का सा आपको डुअल टोन फिनिश मिलेगी। यहाँ पे start stop switch, 360 view camera, lock करने के बटन्स हैं। बैठते हैं अंदर। अंदर बैठने के बाद कुछ इस तरीके का स्टीयरिंग व्हील आपके सामने आएगा जो कि डी कट में मिलेगा, फ्लैट बॉटम भी कहा जाता है। लेदर आप स्टीयरिंग व्हील मिलेगा, बीच में टाटा का लोगो है, black piano finish, cruise controls, MID के रिलेटेड कंट्रोल्स, म्यूज़िक और वॉइस कमांड के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपके हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स हैं, यहाँ पे आपके वाइपर्स के कंट्रोल्स। और स्टीयरिंग व्हील एडजस्टमेंट की अगर बात करें तो सिर्फ टिल्ट एडजस्टमेंट आएगा, टेलीस्कोपिक का कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। तो अभी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आपको सेवन इंचज़ का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने के लिए मिलेगा। लेफ्ट साइड में आरपीएम मीटर है और बीच में आपका स्पीडोमीटर मिलेगा और राइट साइड में आपके टेम्परेचर गेज वगैरह मिल जाते हैं, फ्यूल गेज मिल जाएंगे। बीच में काफ़ी बड़ी डिस्प्ले मिलती है, इसमें आप अपने सारे एमआईडी के फीचर देख सकते हैं, नेविगेशन वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं, लेआउट वगैरह भी चेंज किया जा सकता है, मोड्स वगैरह के साथ आती है, स्पोर्ट्स, इको करके। ड्राइवर साइड व्यू, वैनिटी में टिकट होल्डर मिलेगा, मैनुअल आईआरवीएम, ऊपर है रीडिंग लाइन, एलईडी भी मिलती है, एसओएस, और यहाँ पे one touch and voice command के साथ आपको सनरूफ मिलती है। आप one touch open and close कर सकते हैं और पूरी खुल जाती है, ऐसा नहीं कि थोड़ी बहुत खुलेगी। और डैशबोर्ड पे आपको एम्बिएंट लाइट का फंक्शन मिलेगा। और यहाँ पे मिलता है 10.25 इंचेस का touch screen infotainment system with IRA connected car technology, Android Auto, Apple CarPlay, eight speaker के साथ आएगा, यानी 4 स्पीकर और 4 ट्वीटर्स के साथ, Bluetooth, USB with live location, valet mode, remote door unlock और लॉक कर सकते हैं, जियो फेंसिंग अलर्ट मिलेगा और आप लाइव ट्रैकिंग वगैरह कर सकते हैं। टच रिस्पॉन्स काफ़ी ज़्यादा ठीक मिलता है और म्यूजिक सिस्टम वैसे भी टाटा के कोई कंप्लेंट नहीं है, काफ़ी अच्छा म्यूजिक सिस्टम प्रोवाइड करते हैं। ओवरऑल कुछ तरीके का रिस्पॉन्स है। फिट एंड फिनिश कुछ इस तरीके की है। कमेंट बताइए आपको कैसी लगी। बाकी ऑरेंज कलर के थोड़े बहुत इंसर्ट्स हैं, हज़ार लैब के बटन्स, अल्ट्रॉस की ब्रांडिंग, ऑटोमेटिक एसी मिलता है विथ एयर प्यूरीफायर, नीचे ट्वेल्व we का पावर सॉकेट है, यूएसबी पोर्ट, वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन, टाइप सी का पोर्ट मिलेगा। और यह है 6 स्पीड का मैनुअल गियर ट्रांसमिशन, ऑटोमेटिक वगैरह कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा इस रेसर वेरिएंट में। रिवर्स गियर आपको उठा के लगता है। और सेंटर आर्मरेस्ट है, स्लाइडेबल, अंदर थोड़ी बहुत स्पेस वगैरह मिलती है आपको। हैंड ब्रेक है, 2 ग्लास होल्डर्स हैं और यहाँ पे आपको ग्लव बॉक्स मिल जाएगा विद डीप स्टोरेज एल्यूमिनेशन के साथ।
ब्लैक फिनिश है, पेडल्स, डेड पेडल भी अवेलेबल है। लॉन्ग जर्नीज में काफ़ी ज़्यादा काम आता है dead pedal. Passenger side vanity mirror, grab handle adjustable, adjustable seat, seat belts. अभी चलते कार के बाहर और इंजन की बात करते हैं कि इसमें आपको कौन सी पावर फिगर मिलती है जो कि नॉर्मल अल्ट्रॉज से ज़्यादा बेहतर बनाती है इसको। इंजन आपको एक ही मिलेगा। सबसे पहले बोनेट अनलॉक करते हैं। बोनेट की बात करें तो इंसुलेशन वगैरह यहाँ पे आपको अच्छी खासी मिल जाती है। और इंजन की बात करें तो 1.2 litre turbocharge Revotron 3 cylinder petrol engine मिलेगा with max power of 118 bhp and 170 Nm torque, 5 speed manual gear transmission के साथ। और इसका साउंड भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, बट किसी रीज़न से वो सुना नहीं पाए। यहाँ पे वॉशर्स के लिए पानी वगैरह भर सकते हैं। और क्लोज करते हैं बोनेट। और प्राइसिंग की अगर बात करें तो जो आर थ्री आपका वेरिएंट है Tata Altroz Racer का, वो पड़ता है ग्यारह लाख रुपए एक्स शोरूम, दस लाख निन्यानवे हज़ार एग्जैक्टली उसका प्राइस है। तो कैसे लगी आपको Tata Altroz Racer, कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर आप चैनल पर यहाँ तक बने हुए हैं तो वीडियो एक लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Instagram पर फॉलो करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। बहुत जल्द मिलेंगे आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching, take care, bye.